आज हम इंजिनेरिंग मेकैनिक्स के 57th लेक्चर में और हैंगिंग बीम सब्जेक्ट तू यू दियल आज पाइंट लोड का शेर फोस्ट डियाग्राम और बेंडिंग मोविंट डियाग्राम निकालते हैं तो आए देखते हैं ये बीम तो ये है एक beam A, B, C, D जो की C और D पर supported है और A, C और D, B हमारा एक overhang निकला हुआ है और अभी हम इसके से जो support reactions calculate करेंगे और shear force diagram और bending moment diagram बनाने के लिए shear force and bending moment की calculation करेंगे उसके लिए हम A, C portion और D, B portion को can deliver मानके इसकी calculations करेंगे अब इस beam में A point पे point load लगा हुआ है हमारा 10 kN का और B point पे लगा हुआ हमारा 20 kN का तो जैसा कि procedure है उस procedure के साब से सबसे पहले हमको calculate करना पड़ेंगे support reactions तो आईए हम support reactions calculate करते हैं तो support reactions calculate करेंगे लिए हम ये मान लेते हैं हमारी ये जो beam है ये तीन हिस्सों में divided है एक हिस्सा हमारा AC दूसरा हमारा हिस्सा CD और तीसरा हिस्सा हमारा BD अब ये तीन हिस्सों में अगर हम इसको अलग-लग treat करते हैं तो हमारा जो AC point है और DB point है ये हमारे cantilever हो जाएंगे और आपके CD point है वो हमारा सिंप्ली सपोटेट के हिस्साब से बीएव करेगा अब यहां पर हमारा जो यूडियल लगा हुआ है फाइक किलो न्यूटन पर मीटर का लगा हुआ है और इसको भी अगर हम तीन हिस्सों में बाढ़ देते तो यहां पर हमारा ये यूडियल दो मीटर के स्पान पर एक कर रहा है तो यूडियल की इंटेंसिटी वह जाएगी 5 इंटु 2 और यहां पर 6 मीटर के स्पान पर एक कर रहा है तो इसकी इंटेंसिटी वह जाएगी 5 इंटु 6 और यहां पर 1 मीटर के स्पान पर आक कर रहा है तो इसका इसका इंटन सीटेट कहनी होगे 512 और पाइंट आफ इक्षिन इसपान का आधा यहा पर approximately 2 मिंटर तो इसका ऑइंट आपका इसपान आपका इसपान होगे 435 याहा पर आपका इसपान होगे 511 और यहा到底ीट से पाइंट इसकी दूरिए प्रिकार से हम इसको मान देते हैं अब इसी बीम पे सबसे पहले हम condition लगाते हैं submission V is equal to 0 अब submission V is equal to 0 में हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 vertical loads है जिसमें कि RC और RD जो है vertically upwards है और आप 10, 5 to 2, 5 to 6, 5 to 1 और 20 यह vertically downwards है तो तो vertically upward force हम एक तरफ रखते हैं और vertically downward force हम दूसरी तरफ रखते हैं तो RC plus RD is equal to 10 plus 20 plus 5 into 9 कुकि total span हमारा 6, 2 और 1 total 9 meter span है तो इसको हमने उपकलब कर दिया तो यहां find ने यह आपका आगया 75 kN अब हम लेते submission M is equal to 0 माली condition अब हम लेते moment about C में आप देख सकते हैं कि जो RD वाला force है यह counter clockwise moment create कर रहा है तो RD into 6 एक तरफ आ गया यह आपका 5 into 2 यह भी counter clockwise moment create कर रहा है और इसका distance से C point से 1 तो 5 into 2 into 1 और 10 kN का है यह भी counter clockwise moment create कर रहा है तो that is equal to 10 into 2 यह हम तीनों forces counter clockwise एक तरफ रखते हैं अब दूसरी तरफ जो clockwise forces होंगे C point पर आप देखेंगे तो 5 into 6 जो है यह आपका clockwise moment create कर रहा है तो 5 into 6 into 3 5 into 1 का distance आप देख सकते हैं C से तो 3 plus 3 plus 0.5 तो that is equal to 5 into 1 intensity and perpendicular distance is equal to 6.5 और 20 का हो गया 6 plus 1 that is equal to 20 into 7 यहां से आप जब reduce करेंगे तो यह value आपकी 262.5 तो यहां से RD की value आपकी 38.75 यह RD की value यहां पर put कर दीजिए 38.75 अब इस equation में RD की value put कर दीजिए तो आपका value आजाएगा RC का 36.25 kN यहां पूट कर दीजिए RC is equal to 36.25 kN तो इस प्रकार से हमने अब support reactions देखा लिए अब हमारी अगली बार यह share force calculation की तो आईए आप calculate करते share forces तो share force calculation हम इसे देख करेंगे कि सबसे पहले तो हम लेंगे share force at the right hand side of the B जैसे आप B की right hand side पर है तो आप share force कुछ भी नहीं है तो share force 0 हो गया जैसे आप B point पर पहुचते हैं तो share force at left hand side of the B आपका हो गया plus 20 आप पुराना video lecture देखिए इसका sign convention के लिए तो यह plus 20 हो गया अब जैसे आप D के point की तरफ बढ़ते हैं तो share force at left hand side of the D is equal हो गया आपका plus 20 plus 5 अब प्लस 20 plus 5 का जो variation है B point पे 20 रहेगा और D point पे 25 रहेगा variation रहेगा triangular तो यहाँ पर आप B point पे 20 रखेंगे और D point पे 25 का point रखेंगे और इन दोनों को slope से join करेंगे अब दडी यहाँ पर 25 मेंसे यह आपका minus होगा यह जो आपका UDL लगा हुआ है 5 किलो न्यूटन और यह पूरे span पे इसको हम 5X बोलते हैं तो D point पे X की value 0 है तो यह 5 रहे जाता है और जैसे आपका C point पे आता है तो X की value हो जाती है 6 तो यह हो जाता है आपका 5 x 6 30 तो यहाँ पर हो गया minus 13.75 plus 30 यह value आपके आगे plus 16.25 तो यह आप देखेंगे जाइन से जाइन करना पड़ेगा अब आप आप जाएए शेयर फोर्स एच सी शेयर फोर्स एट राइट है तो आपका हो गया plus 16.25 minus 36.25 यह आपका यहाँ पर जो plus 16.25 यहाँ से आपका 36.25 माइनस हो जाएगा तो यहाँ आपका आपका शेयर फोर्स minus 20 अब आप आप आजे यह शेयर फोर्स एड़े लेफ हैंड अफ देखेंगे तो minus 20 माइनस टेंटी मेंगे अपका 5 इंटी है इस पॉर्शन पे आपका 1 करा 5 इंटी जाएगा यह इस पर से minus हो जाएगा अब इस प्रिकार से हम ये share force डियाग्राम बना दिये अब हमारे पास यहाँ पर एक point आ रहा है यह वाला point यहाँ पर share force sign आपका chain कर रहा है minus 13.75 से 16.25 तो minus से plus जाना की बीच में एक position ऐसी आएगी जहाँ पर share force 0 हो जाएगा तो this is the point of 0 share अब 0 share की distance निकालने के लिए हम वाला जो equation है हमारा 13.75 माइनस 5X वो लगा देंगे तो minus 13.75 प्लस 5X is equal to 0 पुट करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारी जो value है 0 है share force की तो यहाँ से हमको x की value मिल जागी 2.75 मीटर है मतलब d point से 2.75 मीटर दूरी पर हमारा 0 share का point लाए करता है तो इसकी value हमको इसलिए भी चाहिए पड़ेगी कि अभी हम जब bending moment calculation करेंगे वहाँ पर हमारा maximum bending moment वही पर मिलेगा जहाँ पर share force 0 है तो आईए अब हम निकालते हैं bending moments तो आईए अब हम bending moment calculations करते हैं सबसे पहले तो हमें यह पता है कि हमारे जो cantilever portions के free end रहता है वहाँ पर हमारा bending moment 0 रहता है यहाँ पर आप देख सकते हैं A point और B point यहाँ हमारे BD और SC portion जो है beam के हैं cantilever portion है उनके free end से तो BM is equal to 0 at A and B तो यहाँ पर आप B पे और A पे bending moment 0 ले लिजी अब उसके बाद हम आते हैं आपके इस portion पे D point पे आपका एक force B point पे लगा हुआ है 20 kN का और D point पे force लगा हुआ है आपका reaction जिसकी की value है 38.75 अगर हमको D point पे bending moment चाहिए तो हम थोड़ा सा portion D point के ही बना लेते हैं तो हमारे लिए थोड़ा easy हो जाएगा calculation क्योंकि cantilever portion है आपका bending moment hogging आएगा negative आएगा तो minus 20 into 1 20 का ले लिजिए spawn ले लिजिए 1 और यह UDL था हमारा 5 kN per meter का और आधे पेक करके तो इसका value intensity 5 5 into 0.5 यह हमने ले लिए minus 5.5 into 5.5 अब इसकी value आगए आपकी minus 22.5 kN अब minus 22.5 kN हमने यहां लिख लिया अब इसके जो variation आएगा वो parabolic आएगा because it is a UDL so एक parabolic आप ड्राव कर दें बी पॉइंट से लेकर D point तक अब आजाएए bean portion AC पर तो A पर हमारा 0 है BM at C निकाल लेते हैं यह हमारा C point है और यह हमारा UDL का midpoint act है तो यहां पर आपका value आजाएगी minus 10 into 2 यह 10 जो है यह 10 into 2 और minus 10 into 1 इसकी value आगए आपकी minus 30 यह आपने minus 30 का यहां पर point कर दिया और A और C point से आपने एक parabolic curve से इसको join कर दिया अब हम आते हैं इस point पर जो है हमारा bending moment क्या रहेगा क्योंकि इस point पर हमारा bending moment maximum आएगा तो इस point की calculation करने के लिए हम सिर्फ चाहे तो B point से ले चाहे A point से ले अभी B point से लिया हुआ है B point से लेकर X point तक का beam draw करेंगे आप यह देख सकते हैं beam यह X point जो है D point से 2.75 मीटर की दूरी पर यह आपने draw कर दिया अब यह 2.75 इस तरफ जो निकला हुआ 1 मीटर निकला हुआ है तो 2.75 और प्लस 1 हो जाएगा अगर इस UDL को हम convert करते हैं तो इसकी value हो जाएगी 5 into 2.75 प्लस 1 यह 2.75 यहाँ और प्लस 1 तो यह होगे आपका 5 into 2.75 प्लस 1 की intensity होगे अब point of action भी इसका 2.75 प्लस 1 की आधे पर आएगा तो 2.75 प्लस 1 डिएड़ बाइ 2 तो यहाँ पर आपकी value आगे minus 5 into 2.75 प्लस 1 into 2.75 प्लस 1 upon 2 यह होगे आपका manning moment due to this UDL यह आपका 20 kilo newton का load है यहाँ पर आपकी इसकी value आजाएगी 20 kilo newton की अब एक और force act करेगा that is your 38.75 यह RD 38.75 का जो इस x point से दूरी है 2.75 तो इसको आपने ले ले 38.75 into 2.75 आप position देख लिए 20 kilo newton और 5 kilo newton meter x point के moment create कर रहे है आपका clockwise और right hand side पर होने के वाज़े से clockwise moment हमारे जो है negative रहते हैं तो हमने यह negative ले लिया और आप RD को देखेंगे तो यह counterclockwise moment create कर रहा है right hand side पर counterclockwise moment को हम positive मानते हैं हमने यहाँ पर इसको positive ले लिया आप हमारा यह sign convention के लिए जो हमारा lecture number 42 43 आप देखिए तो इसमें हमने sign convention आपको इसके बारे में बता ही दिया है अब यहां से जब हमने इसको solve किया तो हमारी value आगए minus 3.59 अब यह minus 3.59 का हमने यहाँ पर x के नीचे point लगा दिया और c x और d एक और curve draw कर दिया जो कि minus 30 minus 3.59 और minus 22.5 को join करता है तो इस प्रिकार से यह वाले beam हमने solve होती है overhanging beam with udl and point load तो dear students यहाँ पर हमारा जो RGPV का first year का जो course है basic civil engineering और engineering mechanics में जो engineering mechanics सा part है वो पूरा cover हो जाता है अगर आपको लगता है कि इसमें हमने कोई चीज छूट गई है तो आप comment box में मेरे को जरूर comment करके बताईए कि कौन-कौन सी चीज़े छूटी हुई है आप जो भी comment box में comment करेंगे और कोई subject छूटा हुआँगा तो मैं उस पर काम करने की कोशिश करूँगा और जल्दी से जल्दी उसकी video lectures बना के डालूँगा आशा है आपको ये सारा share force diagram और bending moment diagram जो series मेरी चल रही थी lecture no.43 से लेकर lecture no.57 तक उसमें आपको सारी चीज़े समझ में आ गई होंगी अब मेरा आपसे यही कहना है कि आप इनका जो है अच्छे से उप्योग कीजिए और अपने exam में ज्यादा से ज्यादा marks लाइए अब इसके बाद में शुरू करूंगा वापस हमारा पुराना subject engineering survey engineering survey के जितने भी छूटे हुए topic है वो हम आज से शुरू करेंगे तो मिलते हैं हम अपने अगले video lecture में जो की engineering survey पे रहेगा अगर आपको चाहिए कि मेरे lectures के updates आपको मिलते रहें तो आप मेरे channel daily innovations for life को जरूर subscribe कीजिए subscribe करने के साथ-साथ bell icon को दबाना मत भूलिएगा क्योंकि बिना bell icon दबाए आपके पास notification नहीं पहुचेंगे thank you very much for watching us मिलते हैं अगले lecture में